सिक्स आउर्स लेटर आज की वीडियो के अंदर हम बात करेंगे टो फाइब अपकमिंग 5G स्मार्टफॉन जो कि आपको इंडिया में नेक्स्ट मानती है निगा अगस्त में देखने को मिलने वाले हैं सबसे बहुत करेंगे वीवो की तरफ से लॉंच होने वाले वीवो S17 Pro 5G स्मार्टफॉन की यह स्मार्टफॉन एक सूपर एमोड डिस्प्ले के साथ लॉंच के जाएगा और यहां पर आपको 120 की गड़ का हाई रिफरेशेट का एक्सपरिंस देखने को मिलेगा यहां पर प्रफॉर्मेस भी पावर्फुल मिलेगी में टेक डमेसिटी 8200 वाली पावर्फुल गेमिंग चिप्सट देखने को मिलेगी अगर बात करें बैटरी बैक अप की तो यहां पर मिलेगी आपको 4600 डेमेज की बैटरी और बैटरी को चार्ज करने के लिए 80 वाट फास चार्जिंग की सपोर्ट कैमरे में मिलेगा आपको ट्रिपल डियर कैमरे का सेट अप 50 मेगा पिक्सल का में सेंसर होगा विद होगा इसकी सपोर्ट मिलेगी 8 मेगा पिक्सल का वही मैक्रो लैंज देखने को मिलेगा और 50 मेगा पिक्सल का हैंप सेलफी सूटर देखने को मिलने वाला है Vivo S17 Pro के expected price की बात क्या है तो under 30,000 देखने को मिलेगा ये स्मार्टफोन इंडियर मार्किट के Second upcoming स्मार्टफोन होगा Samsung के तरप से Samsung Galaxy M54 5G स्मार्टफोन ये स्मार्टफोन भी आपको super remote display के साथ देखने को मिलेगा और यहाँ पर मिलेगा आपको 120 गड़ का smooth high reference rate का experience बात करेंगे performance की तो performance में Samsung की बनावाई Exynos 1385 चिपसेट देखने को मिलेगी जो कि एक powerful gaming चिपसेट है यहाँ पर performance में आपको काफी तकड़ी मिलने वाली है बात करेंगे camera की तो triple year camera setup मिलेगा 108 megapixel का band sensor का with ois की support मिलेगी 8 megapixel का ultimate and 2 megapixel का macro lens देखने को मिलेगा और इस phone के अंदर आपको मिलेगा 32 megapixel का selfie shooter तो यहाँ पर आपको काफी अच्छे specification देखने को मिलेगे Samsung Galaxy M54 5G smartphone के अंदर इस phone में मिलेगे आपको 6000 mh की battery और battery को charge कर लेगे 25 watt fast charging की support और इसके phone के expected price के पात करें 28,000 के आज पास इसके price देखने को मिलेगे इंडियन मार्किट के अंदर थर्ड अपकमिंग smartphone होगा IQ के तरफ से IQ 11S 5G smartphone जो के card display के साथ launch किया जाएगा 144 gigaard का smooth high refresh rate का experience देखने को मिलेगा यहाँ पर मिलेगी Qualcomm की powerful gaming chipset Qualcomm Snapdragon 8 generation 2 वाली एक performance मिलने वाली जो की अब तक की सबसे powerful gaming chipset है यहाँ पर मिलेगी आपको 4700 mAh की battery और battery को charge करने के लिए 200 watt fast charging की support देखने को मिलेगी triple camera मिल जाएगा 50 megapixel का man sensor होगा with ois की support मिलेगी 8 megapixel cultivated and 13 megapixel का telephoto camera देखने को मिलेगा 8K में video recording कर पाएंगे और 16 megapixel का selfie shooter देखने को मिलेगा अगर phone के expected price की बात का है तो यह smartphone आपको 40,000 में देखने को मिलेगा Indian market के अंदर next upcoming smartphone की बात के तो वो होगा Poco F5 Pro 5G smartphone यह smartphone भी super remote display के साथ launch के जाएगा और यहां पर मिलेगा आपको 144 GHz का smooth high refresh rate का experience Qualcomm की powerful gaming chipset Qualcomm Snapdragon 8 plus generation 1 वाली एक chipset देखने को मिलेगी प्रफॉर्मस काफी तकड़ी मिलने वाली है ट्रिपल डियर कैमरे का setup मिलेगा 64 Megapixel का band sensor का with OS की support मिलेगी 8 Megapixel का ultra wide and 2 Megapixel का macro lens देखने को मिलेगा एक बात अच्छे निवले यहां पर भी आपको 8 के में video recording का option दिया जाएगा and 16 Megapixel का selfie shooter देखने को मिलेगा 5000 damage की बैटरी और बैटरी को charge के निकले 67 Watt fast charging की support देखने को मिलेगा यह smartphone भी आपको August के महीने में देखने को मिलेगा फोन के expected price की बात के तो under 35,000 में देखने को मिलेगा Poco F5 Pro 5G smartphone बात करेंगे इस वीडियो के last upcoming smartphone के बट उससे पहला अगर आपने वीडियो को like नहीं के तो please वीडियो को like कर देना और चैनल पहली बार आए तो चैनल को subscribe कर देना क्योंकि आपको इसी परकार से latest smartphone के regarding latest news मिलती continue बात करेंगे Realme के तरप से launch होने विले upcoming smartphone Realme GT Neo 6 5G smartphone यह smartphone भी काफी तकड़े फीचर के साथ launch किया जाएगा इस phone में आपको 1.5K resolution के साथ एक OLED display मिलेगी और यहाँ पर मिलेगा आपको 144 GHz का smooth high refresh rate का experience performance काफी तकड़े मिलेगी Qualcomm Snapdragon 8 Gen2 वाली performance मिलने वाली है अब तक की सबसे powerful gaming chipset 4600 damage की बैटरी और बैटरी को चार्ज करने के लिए 240W fast charging की support यहाँ पर आपको दो वरेंड देखने को मिलेगे दूसर वरेंड जो होगा वो 150W fast charging के साथ launch किया जाएगा बात करेंगे phone के camera startup की तो triple layer camera startup मिलेगा 50MP का band sensor का video eyes की support मिलेगी 8MP का tablet and 2MP का macro lens देखने को मिलेगा यहाँ पर आप 4 game video recording कर पाएंगे और वही 16MP का selfie shooter देखने को मिलेगा इस phone के अंदर phone के expected price की बात का तो under 35,000 में देखने को मिलेगा realme GT Neo 6 5G smartphone तो कैसी लगी वीडियो कमेंट्स करके जिरू बताइए आज की वीडियो में इतना ही कल फिर मिलेगे को ने वीडियो साथ तब तक के लिए थैंक्यो वाचिंग देशी बड़ी जहिंद